चलिए स्टूडेंट, आज हम लोग पढ़ते हैं पादपों में निषेचन पश्च घटनाएँ एवं भ्रूणोद्भव। इसको पहले समझना होगा कि ये क्या है। तो पादपों में निषेचन आपको पता है कि परागण के द्वारा होता है। <clears throat> पश्च घटनाएँ एवं भ्रूणोद्भव यानी कि जब निषेचन हो जाता है तो उसके बाद की क्रियाएँ कौन कौन सी आती हैं, तो उसके बाद की क्रियाएँ जो आती हैं वो उस जाइगोट बनता है। जाइगोट के बाद जो है भ्रूण बनता है और भ्रूण जब विकसित होने लगता है तो उसी को हम भ्रूणोद्भव कहते हैं। चलिए समझते हैं इसको। देखिए, यहाँ परागकोश से परागकण निकलकर वर्तिकाग्र पर जा रहा है। इस प्रक्रिया को हम कहते हैं परागण। इस प्रक्रिया को परागण कहते हैं। और परागण के पश्चात परागकण यहाँ अंडा से मिल जाता है, अंडाशय में आकर के अंडा से मिल जाता है। ये है अंडाशय भाग पुष्प का। और मिलने के बाद यहाँ निषेचन क्रिया संपन्न होता है। इसको ऐसे समझेंगे। देखिए, यहाँ पे परागकण है यानी कि मेल भाग है और प्लस फीमेल भाग है। अब दोनों क्या होगा कि ये आपस में जब मिल जाएगा, ये दोनों जब आपस में मिल जाएगा तो मिलने की प्रक्रिया को हम परागण, परागण यानी कि पॉलिनेशन कहते हैं। और पॉलिनेशन जब हो जाता है तो अंडाशय के अंदर यानी कि अंडाशय के अंदर जो है, देखिए ये यहाँ पे ये वर्तिकाग्र है और यहाँ पे परागकण, ये परागकण आकर के यहाँ गिर रहा है और ये अंडा जो है यहाँ पे उपस्थित है। अब ये परागकण आकर के अंडा से मिल जाता है, जिसके पश्चात निषेचन क्रिया हो जाता है। मैं पिछले वीडियो में बचा बता चुका हूँ, निषेचन, निषेचन क्रिया हो जाता है, सॉरी निषेचन क्रिया हो जाता है यहाँ पे। तो निषेचन के बाद की क्रियाएं कौन कौन सी आती हैं, तो निषेचन के बाद यहाँ पे जाइगोट का निर्माण होगा यानी कि युग्मनज का निर्माण होगा। जब एन और एन मिलता है तो टू एन की संख्या बनता है। इस सेल्स को हम युग्मनज कहते हैं, युग्मनज बोलते हैं। और यह युग्मनज जब बार बार विभाजन करके एक बड़ा सा सेल्स का निर्माण करता है, हम उसी को भ्रूण कहते हैं। जब भ्रूण वृद्धि हो, जब भ्रूण बार बार विभाजन करने लगता है, बड़ा होने लगता है, तो इसी को हम क्या कहते हैं, भ्रूणोद्भव कहते हैं, यानी कि भ्रूण विकास होने लगता है। अब भ्रूण विकास के बाद जो है फल का निर्माण हो जाता है और फल से जो है बीज का निर्माण हो जाता है और बीज को हम बोते हैं तो नया प्लांट तैयार हो जाता है। तो इस तरह से पादपों में पश्च निषेचन घटनाएं होती हैं। चलिए इसको अच्छी तरह से पढ़ते हैं।
देखिए, नर तथा मादा युग्मकों के संलयन के उपरांत भ्रूण कोश में दो संरचनाओं का निर्माण हो जाता है। इसमें द्वितीयक केंद्रक विकसित होकर भ्रूणकोश बनाता है और निषिक्तांड यानी कि ऊस्पोर विकसित होकर भ्रूण का निर्माण करता है। इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए, यहाँ पे परागकण आकर के और यहाँ पे उपस्थित अंडाशय में एक अंडा उपस्थित होता है, इसके साथ आकर मिल जाता है, ये निषेचन कहलाता है। और द्वितीय केंद्रक जो है, द्वितीय केंद्रक भी मिल जाता है और मिल करके द्विनिषेचन क्रिया कराता है। इसके बाद देखिए, कह रहा है कि द्वितीय केंद्रक विकसित होकर भ्रूणकोश, भ्रूणपोष बनाता है और निषिक्तांड यानी कि ऊस्पोर विकसित होकर भ्रूण का निर्माण करता है। मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, जरा समझिएगा आप लोग। देखिए, पहले जो परागकण करके एक अंडा से मिल रहा है, यहाँ पे भ्रूणकोश में जो, भ्रूणकोश में जो मिल रहा है, एक अंडा के साथ मिल रहा है, तो निषेचन क्रिया करता है और निषेचन के बाद जो यहाँ पे भ्रूण का निर्माण कर देता है। तो इससे एक अंडा जो, एक अंडा से एक जब ये परागकण जब मिलता है तो यहाँ पे निषिक्तांड यानी कि ऊस्पोर, देखिए ऊस्पोर, ऊस्पोर का निर्माण हो जाता है, यानी कि निषिक्तांड का निर्माण हो जाता है। और ऊस्पोर जो है भ्रूण का निर्माण करता है। जो ऊस्पोर की क्रियाएं जो होती हैं वो जो है भ्रूण का निर्माण कर देती हैं। और जो ध्रुवीय केंद्रक द्विनिषेचन के द्वारा जो बनता है वो भ्रूण पोष का निर्माण करता है, भ्रूण, भ्रूण पोष का निर्माण कर देता है, भ्रूण पोष, भ्रूण पोष का निर्माण कर देता है। भ्रूण पोष भ्रूण, भ्रूण, भ्रूण का रक्षा करता है, यानी कि न्यूट्रिशन देता है, इसको पोषक पदार्थों का सहारा देता है, जिससे भ्रूण क्या होता है, वृद्धि करता है। थोड़ा सा ध्यान देना होगा। देखिए यहाँ पे मैं भ्रूणकोश का जो है संरचना दिखा रहा हूँ। ये भ्रूणकोश है, इसका संपूर्ण भाग मैं साफ-साफ दिखा, दिखा रहा हूँ फिगर के द्वारा, थोड़ा समझना होगा आप लोगों को। देखिए ये बीजांड की संरचना अर्थात अंडाशय की संरचना है यहाँ पे देखिए, और ये भ्रूणकोश की संरचना है। तो भ्रूणकोश के अंदर जो द्वितीय, जो ध्रुवीय या द्वितीय केंद्रक जो पाया जा रहा है वो पहले जो है परागकण से मिल करके, परागकण से मिल, मिल करके जो है भ्रूणपोष का निर्माण कर रहा है। और पहले जो है पहला जो अंड कोशिका है वो पहले जो है परागकण से मिल करके क्या चीज का निर्माण करता है, तो निषिक्तांड का निर्माण कर रहा है। तो निषिक्तांड का, निषिक्तांड जो है भ्रूण का निर्माण करता है और भ्रूण ये वाला जो द्वितीय जो केंद्रक है वो भ्रूणपोष का निर्माण कर देता है। तो भ्रूणपोष इसके अंदर पाया जाता है, ये भ्रूणपोष है और भ्रूणपोष यहाँ पे भ्रूण का निर्माण हो जाता है और भ्रूणपोष रक्षा करता है भ्रूण का और न्यूट्रिशन देता है। तो इस तरह से थोड़ा समझना होगा हमको।
देखिए, भ्रूणकोष के अंदर, भ्रूणकोष के अंदर उपस्थित प्रतिमुखी व सहायक कोशिकाएँ निषेचन के तुरंत बाद नष्ट हो जाती हैं। देखिए, जो भ्रूणकोष होता है, अभी मैं दिखाया था फिगर, जो भ्रूणकोष के अंदर जो उपस्थित प्रतिमुखी कोशिकाएँ और सहायक कोशिकाएँ होती हैं, जैसे निषेचन हो जाता है उसके तुरंत बाद नष्ट हो जाती हैं। समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए, जब भी यहाँ पे निषेचन होगा, जब निषेचन हो जाएगा तो यहाँ पे उपस्थित प्रतिमुखी कोशिकाएँ और सहायक कोशिकाएँ क्या होती हैं, नष्ट हो जाती हैं। निषेचन के बाद होने वाले परिवर्तनों के अंतर्गत भ्रूण का विकास, यानी कि जैसे निषेचन हो जाता है जाइगोट का निर्माण हो जाता है। मैं यहाँ पे बताया था कि युग्मनज का निर्माण हो जाता है और युग्मनज के बाद जो है भ्रूण बनता है और भ्रूण क्या होता है, विकसित होने लगता है, यानी कि भ्रूण का विकास होता है, भ्रूणपोष का विकास होता है, उसके अंदर भ्रूणपोष का विकास होता है और भ्रूणपोष के विकास के उपरांत फल का निर्माण हो जाता है और फल में जो है फल के अंदर बीज का निर्माण हो जाता है। तो इस तरह से पादपों में निषेचन की पश्च घटनाएँ होती हैं। तो जानेंगे कि भ्रूण का, भ्रूण का विकास या भ्रूणोद्भव क्या होता है। तो निषेचन के बाद अंड युग्मनज कहलाता है। जैसे निषेचन होगा, जैसे निषेचन होता है उसके बाद जो है अंड जो है युग्मनज का निर्माण कर देता है, यानी कि अंड युग्मनज कहला जाता है। अब वहां पे अंड युग्मनज जाइगोट कहला जाएगा, वहीं जाइगोट जो है भ्रूण का निर्माण कर देगा, जाइगोट भ्रूण का निर्माण कर देगा और भ्रूण विकसित होने लगेगा। तो इस तरह से जिससे भ्रूण का विकास होता है। लेकिन भ्रूणीय परिवर्धन प्रारंभ में एक बीजपत्री तथा द्विबीजपत्री दोनों पादपों में समान होता है। हम पढ़ रहे हैं अनाब आवृत बीजी पादप। तो मैं कल वीडियो में बताया था कि आवृत बीजी पादप को दो भागों में बांटते हैं, एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री। तो वही चीज हम लोग पढ़ रहे हैं कि इसमें जब भ्रूण का निर्माण होता है तो प्रारंभ में सब दोनों में सही होता है, दोनों में जो है सभी प्रक्रियाएं सही होती हैं, लेकिन आगे चल के दोनों में काफी डिफरेंस पाया जाता है, दोनों में काफी अंतर पाया जाता है। यही चीज बता रहे हैं यहाँ पर, लेकिन बाद में इनमें काफी विभिन्नताएं पाई जाती हैं या दिखाई देती हैं। तो इस तरह से पादपों में निषेचन की पक्ष घटनाएं होती हैं। जब हम दोनों में पढ़ेंगे, एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री पादपों में जब पढ़ेंगे हम लोग निषेचन की पक्ष घटनाएं या भ्रूणोद्भव, तब हमको पता चलेगा कि यहाँ एक बीजपत्री में यानी कि आवृत बीजी में द्विबीजपत्री में किस प्रकार से जो है भ्रूणोद्भव होता है। हमें विश्वास है कि आप सभी स्टूडेंटों को समझ में आ गया होगा। यदि समझ में आ गया है तो लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।